हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इस वीडियो में बिल्कुल अलग तरीके से chawal ke laddu बनाना बताऊंगी। अगर आपने अभी तक हमारे Hitron Food चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि हमारी नई नई वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। अब मैं लड्डू बनाना स्टार्ट करती हूँ। मैंने लड्डू बनाने के लिए यहाँ पे चावल का आटा लिया है। इसको मैंने धुल के सुखा के पीस, पीस लिया है और अब मैं इसको कढ़ाई में भूनूंगी। मैंने कढ़ाई में रिफाइंड डाला है और अब मैं इसमें चावल का आटा डाल भूनने के लिए डाल रही हूँ। मैंने इसमें आधा आटा डाला है, आधा मैं बाद में भूनूंगी। इसको हल्का हल्का लाल होने तक हमें हल्की आंच पर भूनना है। ये हमारा चावल का आटा भुन चुका है और जो हमारे पास आधा बचा हुआ आटा था मैं उसको भी इसी तरह से भून लूँगी। मैं इसको एक बर्तन में निकाल रही हूँ। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मूंगफली के दाने लिए हैं। मैं इसको हल्की आंच पर भूनूंगी। इन मूंगफली के दानों को कम से कम 15 मिनट तक हल्की आंच पे भूनना है, जब तक भूनना है जब तक इसका छिक्कल ना छूटने लगे। 15 मिनट हो चुके हैं और ये मूंगफली के दाने भुन चुके हैं। मैं देख रही हूँ इसके छिक्कल छूट रहे हैं या नहीं। ये भुन चुके हैं। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल रही हूँ। मैंने मूंगफली के दाने निकाल लिए हैं। मैं इसको थोड़ी देर तक ठंडा होने के लिए रख दूंगी। तब तक मैं मैंने यहाँ पे 250 ग्राम तिल ली है। मैं इसको हल्की आंच पर भूनूंगी। मैंने कढ़ाई में तिल डाल दी है। ये जो तिल है ये हमारे पास धुली हुई तिल थी। इसको हमें हल्की आंच पर लाल होने तक भूनना है। 10 मिनट हो चुके हैं और ये तिली भी अच्छी तरह से भुन चुकी है। मैं इसको प्लेट में निकाल रही हूँ। मूंगफली के दाने ठंडे हो चुके हैं और अब मैं इस, इसको बटनी से तोड़ रही हूँ इस तरह से। देखिए इन दानों के दो टुकड़े हो चुके हैं और अब ये जो छिक्कल है मैं ये निकाल रही हूँ इस तरह से। ये मूंगफली के दाने बिल्कुल साफ हो चुके हैं। मैंने चावल का आटा भूनने के बाद छान लिया है। इसमें जो जला हुआ आटा था देखिए वो निकल आया है बाहर। और अब मैं इसमें तिल और मूंगफली के दाने डाल रही हूँ। अब इसको मिक्स करना है। ये 800 ग्राम मावा है, मैं इसको चावल के आटे में डाल रही हूँ। ये हमारे पास 1 किलो बूरा है, मैंने इसको छान लिया है। अगर आप चाहें तो आप घर पे भी चीनी को पीस के बूरा बना सकते हो। मैं इसको इसमें डाल रही हूँ। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। इसको इस तरह से मिक्स करना है। ये सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है और अब मैं इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करूँगी। दूध थोड़ा थोड़ा डालना है और दूध डालने के बाद इसमें हल्के आंच से इसको मसलना है। देखिए बिल्कुल थोड़ा थोड़ा दूध डालना है। मैं इसमें थोड़ा सा दूध और डाल रही हूँ।
इसको बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से मिलाना है। मैंने इसमें कम से कम 300 ग्राम दूध डाला था। मैंने इसको इस तरह से मिला लिया और अब मैं इसके लड्डू बनाऊँगी। हमें लड्डू इस तरह से बनाने हैं। मैंने यहाँ पे देखिए इस तरह से दो लड्डू बना लिए हैं। हमारे लड्डू बनकर तैयार हो चुके हैं। फ्रेंड्स, आप हमारे इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। ये लड्डू खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, फ्रेंड को शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।